Bismillahirrahmanirrahim. Today we will discuss the nomenclature of hydrocarbons. You know about the hydrocarbons. Hydrocarbons की डेफिनेशन ये है कि जो कंपाउंड्स कार्बन और हाइड्रोजन से मिलकर बने होते हैं उनको हम हाइड्रोकार्बन्स या ऑर्गेनिक कंपाउंड कहते हैं। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के जो कार्बन और हाइड्रोजन से मिलकर बनते हैं इनमें number of carbon and number of hydrogen की बेस पे जो है इनको नेमिंग दी गई है। तो इसमें जो नंबर ऑफ़ कार्बन जिसमें एक हो जिस कंपाउंड में उसको मीथ मीथेन, चूँकि इसमें सिंगल बॉन्डिंग है तो ए एन ई इसके एंड में आता है। इसी तरह ethane C two H six और मीथेन का सी सिंगल एक कार्बन है और हाइड्रोजन इसमें फोर है। फिर propane, butane, pentane, hexane, heptane, octane, nonane and decane. ये डीकेन में कार्बन जो है वो टेन होते हैं। इसी बेस पे जो है इनको ये नेमिंग की गई है इन हाइड्रोकार्बन्स की। अब आते हैं हम यहाँ पे कि जिन ये हाइड्रोकार्बन्स जो हैं यहाँ पे हमें जो फिगर दी गई है इसमें नंबर ऑफ़ कार्बन जो है इनको अगर आप काउंट करें तो one two three and four है। चूँकि इसमें number of carbon one two three and four है तो ये ब्यूटेन है। फोर जो है यहाँ पे जैसे कि है ब्यूटेन, तो इसको अगर हम नंबरिंग देते हैं वन टू थ्री तो ये वन यहाँ पे कोई दूसरा इसके साथ कोई ग्रुप अटैच नहीं है, इसलिए इसको हम एन ब्यूटेन कहेंगे। तो प्रीफिक्स जो N is used for those alkanes in which all the carbon atoms are in one continuous chain, तो इस वजह से इसको हम एन ब्यूटेन कहते हैं, क्योंकि इसमें एक स्ट्रेट चेन आपको नज़र आ रहा है, कंटिन्यूस चेन है, और ये सारे जो हैं अल्केन्स हैं, सिंगल बॉन्डिंग है इनमें, तो इसको एन ब्यूटेन कहेंगे। यहाँ पे जो नेक्स्ट है फिगर, इसमें आपको दिखाई दे रहे हैं कि वन टू थ्री फोर, अगर यहाँ से काउंट करें वन टू थ्री तो ये जो मिथाइल ग्रुप है ये थ्री पे आएगा, लेकिन अगर यहाँ से काउंट करें तो ये टू पोजीशन पे आ रहे हैं। हमें जो है जितने भी हमारे पास अल्काइल ग्रुप लगे होते हैं, मिथाइल हो, इथाइल हो या क्लोरीन हो, ब्रोमीन हो, या कोई फंक्शनल ग्रुप हो, तो हमें जो है काउंटिंग जो है जो जितने करीब पड़ेगा लोएस्ट नंबर ऑफ कार्बन से हमें उसकी काउंट करनी चाहिए, ना कि बड़े चेन। तो ये हम इसकी पोजीशन जो है ये हमारे पास टू आता है। लेकिन यहाँ पे आइसोपेंटेन जो है ये आपके पास one two three and four, इसको आप जो है यहाँ पे सेकंड कार्बन पर है मिथाइल ग्रुप, तो इसको आइसोपेंटेन कहते हैं। यहाँ पे ये वाला फिफ्थ जो है कार्बन आ, आ जाता है एटम, तो इसको आइसोपेंटेन कहते हैं। इसी तरह ये एन ब्यूटेन था, ये आइसोपेंटेन है। तो prefix iso is used, prefix iso is used for those alkanes in which have a methyl group attached to the second last carbon atom of continuous chain. इसके बाद अगर आप यहाँ पे देखें नियो पेंटेन, जिसमें कि एक कार्बन के फोर साइड्स पे मिथाइल ग्रुप अटैच है, तो इसे नियो पेंटेन। इसको अगर आप खोल के देखें, इसमें नंबर ऑफ हाइड्रोजन को जब हम लगाते हैं तो भी यहाँ पे हम देख सकते हैं ये नियो पेंटेन, जिसमें कि सेकंड कार्बन पर दो मिथाइल ग्रुप अटैच होते हैं, तो उसे नियो पेंटेन कहते हैं। Prefix neo is used for those alkanes which have two methyl groups attached to the second last carbon atom of the continuous chain. Bonding and naming. हम इसकी किस तरह से जो है बॉन्डिंग के बेस पर नेमिंग करते हैं हाइड्रोकार्बन्स की। तो जब सिंगल बॉन्ड हो तो उसको हम जो है उसके जो नोमेनक्लेचर हैं, जो नेमिंग दी जाती है इन हाइड्रोकार्बन्स को, उसके लास्ट में ए एन ई आता है, उसके लास्ट में ए एन ई आता है। जैसे कि प्रोपेन थ्री कार्बन कंपाउंड तो प्रोपेन। अगर इसी थ्री कार्बन कंपाउंड को में हम जो है फर्स्ट कार्बन पर डबल बॉन्डिंग करें तो इसके लास्ट में ई एन ई ईन आएगा, तो प्रोपीन बन जाएगा। डबल बॉन्ड में जो हाइड्रोकार्बन है उसके लास्ट में नेम में ई एन ई आएगा। अगर ट्रिपल बॉन्डिंग हो तो फिर ये प्रोपाइन आता है। जैसे कि हम यहाँ पे थ्री कार्बन कंपाउंड जो है उसमें अगर फर्स्ट कार्बन के साथ हम ट्रिपल बॉन्डिंग कार्बन कार्बन के दरमियान करते हैं तो ये हमारे पास प्रोपाइन आता है। साइक्लोचेन का नेम जो होता है उसके लिए हमने साइक्लो ये प्रीफिक्स जो हैं ये हम शुरू में लगा देते हैं। यहाँ पे प्रोपेन, ये प्रोपेन का स्ट्रक्चर है, लेकिन यहाँ पे आपने देखा कि इसको क्लोज किया हुए, ओपन चेन नहीं है, क्लोज चेन है, तो और सिंगल बॉन्डिंग इसमें है, तो दिस इज साइक्लोप्रोपेन। नेक्स्ट हम देखते हैं कि what is saturated hydrocarbons. Saturated hydrocarbons जो होते हैं वो ऐसे अल्केन्स हैं जिनमें कंपाउंड्स के दरमियान जो है सिंगल बॉन्डिंग होती है, कार्बन कार्बन एटम के दरमियान जो है सिंगल बॉन्डिंग हो, तो इसको हम जो है सेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स कहते हैं। अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स जो हैं वो हमारे पास ऐसे कंपाउंड्स, ऐसे चेन जिनमें कि डबल बॉन्डिंग हो, कंपाउंड्स में जो है हाइड्रोकार्बन में डबल बॉन्डिंग हो, तो उनको हम कहते हैं अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स। पहले वाले में एग्जांपल है ब्यूटेन के। ब्यूटेन की यहाँ पे इसमें एग्जांपल जो होगी, आ, तो इसकी एग्जांपल यहाँ पे हमारे पास प्रोपीन के अगर यहाँ पे डबल बॉन्डिंग है तो ये प्रोपीन है, इससे ऊपर जो है उसमें भी, और अगर ट्रिपल बॉन्डिंग हो तो इसको अगर इसमें यहाँ पे हमारे पास एक और कार्बन भी है तो ये हमारे पास ब्यूटाइन, ये हमारे पास है ब्यूटाइन, फोर कार्बन कंपाउंड जिसमें के फर्स्ट कार्बन पे ट्रिपल बॉन्डिंग है तो ब्यूटाइन। प्रोपीन डबल बॉन्डिंग है इसमें, जिसको खोल के भी हमने स्ट्रक्चर इसका ड्रॉ किया है और इसका जो है सी एच थ्री और सिंगल बॉन्डिंग सी एच के साथ, और फिर सी एच का डबल बॉन्डिंग है सी एच टू के साथ। जनरल जो फार्मूला इसके लिए हम यूज़ करते हैं अल्केन्स, अल्कीन और अल्काइन के लिए, तो C N H two N plus two alkenes के लिए यूज़ होता है। एन जो है नंबर ऑफ़ कार्बन एटम है। यहाँ पे आपको जितने भी कार्बन्स एटम होते हैं वो आपने एन में यहाँ पे लिखने होते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हम एग्ज़ाम्पल लेते हैं पेंटेन की, तो अगर एन फाइव है तो फाइव टू ज़ा टेन और प्लस टू के साथ तो ये ट्वेल्व हाइड्रोजन हो जाएंगे और एन की नंबर जो है वो आपके पास फाइव है, तो सी फाइव एच ट्वेल्व जो है ये पेंटेन का फार्मूला बन जाएगा। इस तरह अल्कीन का अगर हम देखें तो C N H two N है। यहाँ पे एन अगर आपका थ्री कार्बन कंपाउंड है यानी प्रोपीन है, प्रोपीन है तो थ्री कार्बन आ जाएंगे, यहाँ पे एन की वैल्यू थ्री होगी और टू एन टू थ्री तो सिक्स आएगा। तो इसी तरह से यहाँ पे अल्काइन है C N H two N minus two, ये अल्काइन का जो है आपने इस तरीके से उसके number of hydrogen and number of carbon जो है वो इससे मालूम कर सकते हैं इन फार्मूलों से। फिर टू मिथाइल पेंटेन जो है यहाँ पे position one two three four five, तो हमें इस पोजीशन जो है इस तरह लगानी है जो कि करीब हो, जितना करीब पड़ता है। अगर हम फाइव वाले से कार्बन से शुरू करें वन टू थ्री, तो ये वाला जो होगा फोर पे आएगा मिथाइल। और इसका ख्याल रखना चाहिए कि अल्फ़ाबेटिकली जो है इथाइल जो है ई से है, मिथाइल एम से है, तो पहले ई आता है फिर एम आता है। तो आपने three ethyl two methyl pentane name देना है, जो सेकेंड आप देख रहे हैं पोजीशन टू पे मिथाइल ग्रुप पे और थ्री पे इथाइल ग्रुप अटैच है। इसके बाद जो है टू थ्री डायामिथाइल पेंटेन, अगर हमारे पास जो पोजीशन होती है इसको थ्री फिर ऐसे आपने डैश और साथ में इथाइल फिर डैश टू डैश मिथाइल, और अगर आपके पास डाया आता है तो फिर two comma three dash dia, dia जो है चूँकि दो जगहों पे ये मिथाइल ग्रुप सेम अटैच है, सेम मिथाइल ग्रुप जो है ये दो पोजीशन पे अटैच है, टू भी और थ्री पोजीशन पे, तो ये two comma three dash dimethyl pentane ये लिखने का तरीका है इसका। फिर उसके बाद यहाँ पे अगर आप देखें तो ट्रिपल बॉन्डिंग है और one two three four three position पे जो है ये ट्रिपल बॉन्डिंग है फोर कार्बन के साथ, तो वन कार्बन पर भी ट्रिपल बॉन्डिंग है और थ्री कार्बन पर भी। तो स्ट्रक्चर का पहले नाम लिख लेते हैं, वो पेंटी पेंटेन होता है। पेंटेन चूँकि ए एन ई यहाँ पे नहीं आएगा, ट्रिपल बॉन्डिंग है, तो पेंट आप आ, सिर्फ लिख लेते हैं। उसके बाद वन कॉमा थ्री जो है डाया डायन, तो पेंट वन थ्री डायन ये इसका नेम हुआ। इसके बाद ब्यूटीन, ब्यूटीन जो है चूँकि पोजीशन टू पे कार्बन है, डबल बॉन्डिंग कर रहे हैं दूसरे कार्बन के साथ, तो टू डैश ब्यूटीन जो है इसका नाम आ जाता है। अगर इसके साथ कोई फंक्शनल ग्रुप अटैच है तो वो यहाँ पे जैसे ओ एच फंक्शनल ग्रुप यहाँ पे अटैच है इसके साथ, तो इसके लिए आपने जो है इसको पहले तो आप देखिए कि कार्बन कितने का कंपाउंड है। कार्बन जो है फोर कार्बन कंपाउंड है, ये वाला कंपाउंड जो है ये फोर कार्बन से बनता है। तो ब्यूटेन, ब्यूट ब्यूटे और उसके बाद नोल जो है ये ओ एच के लिए लगता है, तो ब्यूट नोल, तो इसका नाम होगा ब्यूटानोल। एन ओ एल जो है ओ एच ग्रुप जब अटैच होता है तो आप इसको ब्यूटानॉल कहते हैं। ब्यूटा तो फोर कार्बन कंपाउंड के लिए है और इनमें सिंगल बॉन्डिंग है, लेकिन फर्स्ट कार्बन पर जो है ओ एच ग्रुप अटैच है। यहाँ पे नेक्स्ट जो स्ट्रक्चर है, इस स्ट्रक्चर में आप देखते हैं फोर कार्बन कंपाउंड है और सेकंड कार्बन पर जो है ओ एच अटैच है, तो इसको जो है हम कहेंगे butane dash two ol dash ol. तो इसको अगर हम दूसरी तरह लिखें तो ये टू डैश ब्यूटानॉल, जैसे ऊपर सिर्फ ब्यूटानॉल था क्योंकि उसमें एन ब्यूटानॉल आप कह सकते हैं, या अगर आप एन नहीं भी लिखते तो ब्यूटानॉल है क्योंकि ये फर्स्ट पोजीशन पे, कार्बन के फर्स्ट पोजीशन पे ओ एच ग्रुप अटैच है। लेकिन नेक्स्ट वाले जो स्ट्रक्चर है इसमें सेकंड कार्बन पर जो है ओ एच ग्रुप अटैच है, इसलिए इसको हमने ब्यूटानॉल टू डैश ब्यूटानॉल जो है इसका नाम दिया जाता है। इसको आप two butane dash two ol को जो है लिख सकते हैं या टू डैश ब्यूटानॉल भी लिख सकते हैं। ओवरऑल ये जो आज हमने डिस्कस किया हाइड्रोकार्बन्स को, इसके डिफरेंट स्ट्रक्चर को, इसके फार्मूलाज और इसकी जो नेमिंग है, नोमेनक्लेचर है, वो आप कैसे करेंगे। और इसमें अगर सिंगल बॉन्डिंग होगी तो वो अल्कीन्स हैं और वो हमारे पास जो होते हैं सेचुरेटेड कंपाउंड होते हैं, जिनमें डबल बॉन्डिंग होती है उन्हें अनसेचुरेटेड कहते हैं और इनमें मल्टीपल बॉन्ड्स हो सकते हैं। डबल बॉन्डिंग होगी तो अल्कीन कहलाएंगे हाइड्रोकार्बन्स, ट्रिपल बॉन्डिंग होगी तो अल्काइंस कहलाएंगे। और इनमें अगर हमारे पास जो है ग्रुप्स अटैच होते हैं अल्काइल ग्रुप, तो जो अल्फ़ाबेटिकली जिसका नाम पहले आता है उसे आप पहले लिखेंगे और अल्फ़ाबेटिकली जिसका नाम पे सेकंड नंबर पे, थर्ड पे जो आ रहे हैं, इस तरह आप उसकी अरेंजमेंट करेंगे। अगर हमारे पास दो मिथाइल के ग्रुप अटैच हैं डिफरेंट पोजीशन पे, तो फिर उसके दरमियान आप दो पोजीशन के लिए दरमियान में कॉमा लगाते हैं, two comma three dia methyl pentane. तो इस तरह से आपका जो ये नेमिंग का जो हाइड्रोकार्बन्स को नेमिंग देना है वो इजी हो जाएगा और आपको ये सारा कुछ जो है ये अंडरस्टैंडेबल होगा अगर आप सबसे पहले इन हाइड्रोकार्बन्स को याद कर ले कि कार्बन के बेस पे जो है इसको जो मीथेन, ईथेन, पेन प्रोपेन, ब्यूटेन, पेंटेन, ये जो जितने नाम दिए गए हैं तो आपको ये आने चाहिए। इसके बाद आपको जो है अल्केन, अल्कीन और अल्काइंस के बारे में जो है पता होना चाहिए, सैचुरेटेड अनसैचुरेटेड के बारे में। फिर जो ग्रुप अटैच है उनके लिए नोमेनक्लेचर जो है वो किस तरह से रूल्स है, तो ये सारे रूल्स अगर आपको पता हो तो आपके लिए जो है ये नेम देना जो है बहुत इजी हो जाता है, इसमें कोई भी डिफ़िकल्टी नहीं है और इसको बहुत इजीली जो है आप कर सकते हैं अगर आपने इसके रूल्स को जो है वो याद कर लिया और उनको फॉलो कर लिया तो ये इंशाल्लाह आपको बहुत अच्छी तरीके से याद हो जाएंगे। Thank you.